तो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज हम आपको दुनिया के कुछ ऐसी रहा समय जगाहों के बारे में बताने चार हैं जिनकों विज्ञानिकों ने आज तक नहीं सुझा पाया हैं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं बारमुडा ट्रेंगल के नाम से जाने जाने वाला या हिलाका मियामी बारमुडा और पोर्टो रिको के बीच पड़ता है इस इलाके से गुजनने वाले पायलेट बताते हैं कि यहां कई हवाई जहाज गायब हो चुके हैं साथ ही कई पानी के जहाज भी समंदर में गायब हो करण को कोई नहीं जान सका है इससे लोग साइस्ट वेच के नाम से भी जानते हैं गर लोगों की माने तो विक पूड यूनाइटेड स्टेट्स और कनाड़ा के बरफिले परवतों में रहने वाला जीव है इसके रंग रूप को देखकर कुछ इसे गोरिला बताते हैं तो कु नहानियां परचलित हैं कि अब तक लोग या भी मानते रहें हैं कि या एक समुद्री जीव है इसकी ना जाने कितनी ही तस्वीरें और वीडियो बनाये जा चुके हैं जिसे देखकर कोई इसे समुद्री सांप तो कोई डैनासोर का वंसस बताता है और यहीं नहीं आज भी दावा करते हैं कि इसे इस इलाके में कभी पानी के उपर तो कभी भीतर देखा जाता है मगर असल में यह क्या है आज भी रहस्त ही बना हुआ है नर्वे के होल्ट लेंड में हैस्ट डालेन घाटी के अकास में अक्सर देखी जाने वाली रोसनी एक अद्बूच पहली की त कभी धीमी हवा में तैरती है तो कभी एक ही जगा ठैर सी जाती है इस तरह की घटना केवल नर्वे में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे भागों में भी 1940 के बाद से खवरों में आती रही है इसके कारणों को जानने की काफी कोशिस हैं कि गई पर किसी नतीजे पर नहीं जा सका है और यह आज भी एक रहस्ती ही बना हुआ है साट साल से विज्ञानिक इस जगा के रहस्ती को ढूनने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन अब तक कोई संतोस पर जवाब नहीं मिल सका है तस्वीर में देखिए नमीबिया के रेगिस्तान को उपर से देखने पर इस तरह क लेखिए आकरतियान दिखती है यह चोटी चोटी घास के बीच बने गोले हैं जिसके अंदर बिलकुल घास नहीं उखती यह गोले समय के साथ साथ बड़े होते हैं यह दो मीटर से 15 मीटर तक बड़े हो सकते हैं इन पर सी सरकल्स के लिए विज्ञानिक के पास कई ठियरी ह कोई कामयाब जवाब नहीं मिल सका है तो दोस्तों यह थी दुनिया की कुछ रास्त में घटनाए तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें अगर आप हमाई चैनल पर ना है तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आकन भी प्रेस क लोड करें तो उसकी नोटिफ बसन सबसे पहले अब तक पहुंग जाए